हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एलोप्यूरिनोल टेबलेट के बारे में, जो कि uric acid को कम करने के लिए पेशेंट को दी जाती है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको इस टेबलेट के बारे में संपूर्ण जानकारी चाहिए तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एलोप्यूरिनोल इस टेबलेट का जेनरिक नेम है। इस टेबलेट के बहुत से ब्रांड नेम मार्केट में अवेलेबल हैं, जिनमें से कुछ पॉपुलर ब्रांड हैं Zyloric tablet, Ciploric tablet, Zyrik tablet, Zyl tablet. यह कुछ इसके पॉपुलर ब्रांड हैं, लेकिन इन सभी का जो जेनरिक नेम है वो है एलोप्यूरिनोल, जो कि आपको 100 mg और 300 mg की अलग अलग पैकिंग में मार्केट से मिल जाएगी। दोस्तों, जो हमारे पास है वो है zyrik 100 mg tablet. इसको मैन्युफैक्चर कर रही है सिप्ला कंपनी, जो कि अच्छी कंपनी है। अगर कंटेंट्स की बात करें तो इसमें एक ही साल्ट डाला होता है, एलोप्यूरिनोल, जो कि 100 mg की मात्रा में इसके अंदर डाला होता है। अगर प्राइस की बात करें तो इसके 10 टेबलेट के स्ट्रैप की कीमत है 21 रुपीस और यह आपको बहुत से मेडिकल स्टोर से मिल जाएगी। अब बात करेंगे इसके यूजेस के बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हों या अभी तक हमारा चैनल Subscribe नहीं किया तो नीचे दिए गए Subscribe बटन को जरूर दबाएं और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, एलोप्यूरिनोल टेबलेट का प्रयोग uric acid को कम करने के लिए किया जाता है। जब भी ब्लड में uric acid की मात्रा बढ़ जाने के कारण जो समस्याएं होती हैं उसको ठीक करने के लिए इस टेबलेट का प्रयोग किया जाता है। जैसे ज्वाइंट में स्वेलिंग हो गई हो, ज्वाइंट में पेन रहता हो, तो उस समय यह टेबलेट देने से बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। इनके अलावा किसी व्यक्ति को कैंसर की कीमोथेरेपी चलती हो तो व्यक्ति का uric acid बढ़ जाता है, तो उस कंडीशन में भी एलोप्यूरिनोल टेबलेट पेशेंट को दी जाती है। और अगर कुछ कंडीशन में पेशेंट टेबलेट नहीं ले सकता हो तो उस समय एलोप्यूरिनोल का इंजेक्शन पेशेंट को दिया जाता है। इनके अलावा यदि किसी को किडनी डिजीज हो या किडनी स्टोन हो, जिससे कि स्टोन के चारों ओर uric acid जमा हो गया हो, तब भी यह टेबलेट डॉक्टर्स द्वारा दी जाती है। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो दोस्तों, वैसे तो आप अपने डॉक्टर के बताए अनुसार ही लें, बट फिर भी इसकी डोज 100 mg की टेबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार ले सकते हो। इसकी मैक्सिमम डोज है 600 mg mg per day, जो कि आप अपने डॉक्टर के अनुसार ले सकते हो, और दो से तीन महीने का इसका कोर्स होता है। इस टेबलेट को ज़्यादातर खाना खाने के तुरंत बाद लिया जाता है। अब बात करते हैं अगर किसी का uric acid बढ़ा हुआ हो और वो एलोप्यूरिनोल टेबलेट का प्रयोग कर रहा है तो उसे क्या क्या खाने से परहेज करना चाहिए। तो दोस्तों ऐसी सिचुएशन में लस्सी, चावल, दालें, दही, पनीर, आलू, दूध, मक्खन आदि खाने से परहेज करना चाहिए। इनके अलावा फास्ट फूड और खटाई वाली चीज़ें भी मत खाएं। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों इसको लेने के बाद स्किन रशेस हो सकते हैं या एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं, आंखों के सामने धुंधला दिखाई देना, चक्कर आना, नोजिया, वॉमिटिंग, पेट में दर्द जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। या इनके अलावा कोई और भी साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत टेबलेट का प्रयोग बंद कर दें और अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। एक और टिपिकल साइड इफ़ेक्ट होता है जिससे कि पेशेंट की स्किन और आंखें येलो दिखने लगती हैं। यह है तो साइड इफ़ेक्ट, लेकिन इसे हम साइड इफ़ेक्ट नहीं कह सकते, क्योंकि इस तरह का इफ़ेक्ट जब होता है तो हमें यह पता चलता है कि पेशेंट को एलोप्यूरिनोल टेबलेट का परफेक्ट डोज मिल रहा है, इसलिए इसके लिए कोई ट्रीटमेंट करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि जब हम यह टेबलेट लेना बंद कर देते हैं तो पेशेंट अपने आप नॉर्मल हो जाता है। और अगर इसका इस्तेमाल बिना डॉक्टर के परामर्श से अधिक समय तक किया जाए तो लीवर डैमेज हो सकता है। अब बात करते हैं इसको कौन सी medicine के साथ नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों इसको हाई बीपी और एसिडिटी की medicine के साथ यूज नहीं करना चाहिए। कुछ ऐसे पेशेंट हैं जिनको एलोप्यूरिनोल टेबलेट नहीं लेनी चाहिए। तो जैसे अगर किसी को लीवर का प्रॉब्लम हो, कोई अल्कोहल अधिक लेता हो, किसी की किडनी फेल हो या डायलिसिस पे हो, या कोई महिला प्रेग्नेंट हो या स्तनपान करने वाली महिलाएं इसे बिल्कुल भी ना लें। दोस्तों यह टेबलेट बच्चों को बिल्कुल भी ना दें। यह तो थी एलोप्यूरिनोल टेबलेट के बारे में कुछ जानकारी। सो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और Share ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।